तो आये start करते हैं अपने दही बले बनाना या दही बड़े बनाना तो सबसे पहले मैंने ये मूंग की दाल ली है 1.5 कटोरी और इसको पानी डाल के बीगोना है हमें पूरी रात के लिए ये येलो मूंग की दाल है इस तरह से मैंने इसको बीगाया है और अब मैं ले रही हूँ उड़त की धुलीवी दाल एक कटोरी तो अगर आपके पास उड़त की धुलीवी दाल नहीं है तो आप छिलके वाली दाल भी ले सकते हैं अगर आप उसे ओवर नाइट भी गोएंगे तो उसके चिलके सुबा मॉर्निंग में वाश हो जाएंगे तो इसको भी मैंने पानी डाल के पूरी रात के लिए भीगोरी हूँ इस तरह से इसको साइट में रग दें और अब यह देखिए यह दाले मैंने जो पूरी रात के लिए भीगोई थी यह तोड़ी सी फुल गई है यह मूंग की डाल है और यह मेरी उड़त की डाल है चलिए अब इसे मिक्सी में डाल के पीस लेते हैं अब इस तरह से मैंने इसे मिक्सी में डाल के पीस लिया है अब मैं बेटर को निकाल लूँगी यह देखिए मेरी तोनों बेटर एक साथ ही मैंने निकाल लिये हैं अब इन्हें अच्छे से मिक्स करना है तो चलिए अब इसमें थोड़े से मसाले मिलाते हैं अपने सबसे पहले मैं इसमें मिलाऊंगी आधा जमश नमक थोड़ा सा हींग और आधा जमश जीरा और अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है हम इसे जितना मिक्स करेंगे बेटर हमारा उतना ही अच्छा बनेगा हमें इसे एक ही डारेक्शन में मिक्स करना है कट और फोल्ड मेथर्ड यूज नहीं करना तो अब आप इसे बहुत अच्छे से मिक्स करें देखे मेरा बेटर मिक्स करते करते एकदम फ्लफी सा हो गया है और दाल मैंने थोड़ी कुछ इस तरहां से पीसी थी दर्दरी सी अब मैं हाथ में थोड़ा सा बेटर लोंगी और इसे पानी में डाल के देखेंगे ये एक ट्रिक है कि हमारा बेटर रेडी हुआ है के नहीं देखिए अब ये बेटर पानी में डालने के बाद एकदम तैर गया है इसका मतलब कि हमारा बेटर एकदम ब्रेडी है आईए अब हम अपने भलो को फ्राई कर लेते हैं तो इस तेल मैंने पहले से ही गरम किया हुआ है अब इस तरह से आपको बेटर अपने हाथ में लेकर भलो को फ्राई होने के लिए डालना है आप अपने अकॉर्डिंगली अपने साइस के हिसाब से देख ले कि आपको किस साइस के भले बनाने हैं छोटे बनाने हैं बड़े बनाने हैं नॉर्मल मीडियम साइज के बनाने हैं वो आप अपने अकॉर्डिंग ली देख लें कि फ्राइ करते समय आप ये ध्यान रखें कि कहीं आपके हाथ में गरम तेलना लग जाएं तो थोड़ा ध्यान से डालें और ग्यास को हमें सिम पर ही रखना है भले हमें सिम ग्यास पर ही फ्राइ करने हैं वरना वो अंदर से कच्चे रह जाएंगे अगर आपने इनको तेज फ्रेम पर फ्राइ किया तो तो इस तरह से इनको फ्राइ कर लेंगे हम अभी देखिए मेरे भले एक दम फ्राइ हो गए है तो मैं इनको निकाल लोगी इस तरह से मैंने इने टीशू पेपर पर निकाल लिया है अब एक साइट पे मैं एक बरतन में पानी गरम करूँगी हमें पानी को उबालना नहीं है हमें इसे बस नॉर्मल गुन-गुना पानी करना है तो इस पानी को थोड़ा सा गुन-गुना कर लेंगे और देखे एक तरफ मेरे भले फ्राई हो रहे हैं थोड़े से मैंने और डाल दिये थे फ्राई होने के लिए तो देखे मेरे सारे भले फ्राई होकर एक दम रेडी हैं अब जो हमने पानी को गरम किया था ये सारे के सारे भले उस पानी के अंदर डाल देंगे इसको हमें डेप करना है पानी के अंदर एक घंटे के लिए हमें इसे रखना है डेप करके इस तरह से आप इसको हलका सा प्रेस कर दें और इन्हें रख दें एक घंटे के लिए तो अब मैं ये फ्रेश दही ले रही हूँ और इसके अंदर मैंने ये दो चमच पाउडर शुगर डाली है ये एक कटोरी के असपास दही है इसको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि इसमें कोई लंज ना रहे और आप ये जो भले हमने भिगाए थे अब मैं आपको ये मिल पास पहले से बनी हुई थी उसके बाद मैंने भले को इस तरह से हाथ में लिया है और इस तरह से इसको दबाया है ताकि इसका एक्स्ट्रा वाटर इसमें निकल जाए और एक एक करके मैं इसी तरह से फोर टू फाइव भला इसके अंदर रखूंगी इस तरह से आप इने रख लें अब जो दभी का मेक्षर था वो हम इसके अंदर डालेंगे अच्छे से आप दही थोड़ा एक्स्ट्रा ही डालें क्योंकि भले थोड़ा सा दही को सोख लेते हैं तो थोड़ा एक्स्ट्रा दही डालेंगे हम इसके अंदर अच्छे से उसके बाद ये मेरे पास पापडियां बनी हुई है तो मैं इसको हलका से हाथ से क्रश करके इसमें तोड़ दूँगी ये एक पापड़ी है मैंने इसमें से क्रश करके डाल दी है उसके बाद ये मेरे पास ग्रीन चटनी बनी हुई थी पोदीने धनिये वाली तो ये मैंने इसके अंदर डाली है ये मैंने पहले से बना के रखी दी और ये red chutney है इमली की ये भी मैंने पहले से बना के रखी दी अगर आपको इसकी recipe चाहिए तो आप मुझे comment box में बता दीजेगा उसके बाद ये roasted jira powder है और ये red chili and salt दोनों को मैंने combine करके रखा था उसके बाद मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा चाट मसाला उसके बाद ये थोड़े से अनार के दाने और ये फिर मेरे पास थोड़ी सी save है जो market में आपको मिल जाएगी बारीक वली तो ये थोड़ी सी मैंने इसके उपर save डाली है तो देखिए मेरे भले एकदम तयार हैं खाने के लिए अगर आपको recipe पसंद आई हो तो comment, like, share जरूर करें मेरे चैनल को subscribe करें बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाले वीडियो की notifications आपको